हे एवरीवन, मैं हूं Madhu और स्वागत है आपका मेरे चैनल Twins Mumma में। People are always very fascinated with twins. जब तक मेरे twins नहीं थे मैं भी काफ़ी फैसिनेट हुआ करती थी। और बिलीव मी, मैं या मेरी फैमिली या मैं और मेरे हस्बैंड जब हम बाहर जाते हैं हमारे twins के साथ, यूजुअली लोग काफ़ी उत्सुक होते हैं ये जानने के लिए कि twins के साथ हमारी लाइफ कैसी है। ट्विन पेरेंटिंग के साथ साथ twins के बारे में लोगों के दिमाग में बहुत सारे सवाल होते हैं और इनमें से एक सबसे कॉमन सवाल जिसको मैंने एनकाउंटर किया है वो है कि आपके तो ये दोनों twins हैं पर दिखते क्यों नहीं हैं एक जैसे। और इससे ज़्यादा मज़ेदार तो ये है कि कुछ लोगों के दिमाग में ये इतनी अच्छी तरह से इनग्रेन्ड है कि twins हैं तो सिमिलर ही दिखेंगे। इस चक्कर में वो मेरे fraternal twins को देखकर मुझसे पूछते हैं कि आप इन दोनों में डिफ्रेंशिएट कैसे करते हैं। सबसे पहले तो मैं आप सबसे ये शेयर कर लूँ कि मेरे जियान और वियान fraternal twins हैं एंड look alike बिल्कुल नहीं। Twins यूजुअली दो टाइप के होते हैं, identical twins या नॉन identical twins. Identical तो वो जैसे आपने मूवीज़ में देखा होगा, एक ही एक्टर डबल रोल कर रहा होता है, मतलब twins बिल्कुल look alike होते हैं। और fraternal या नॉन identical twins वो जैसे मेरे जियान और वियान, वो twins तो हैं लेकिन बिल्कुल look alike नहीं है। अच्छा, अब identical twins के बारे में समझने के लिए पहले हमें एक सिंगलटन प्रेगनेंसी के बारे में समझना होगा, जहां एक स्पर्म एक एग को फर्टिलाइज करता है और इससे एक जाइगोट का फॉर्मेशन होता है। ये जाइगोट जाकर यूट्रस में नाइन मंथ्स रहता है and after nine months of gestation एक सिंगल बेबी का बर्थ होता है। Identical twins को मोनोजाइगोटिक twins भी कहते हैं। In case of identical twins वही एक जाइगोट दो टुकड़ों में बढ़ जाता है, दो बिल्कुल इक्वल टुकड़ों में जिनकी जेनेटिक फॉर्मेशन सिमिलर होती है, और फिर आगे जाके दोनों यूट्रस में इम्प्लांट हो जाते हैं और at the end of around nine months दो बेबीज़ का बर्थ होता है जो कि बिल्कुल सिमिलर दिखते हैं और जिनका जेनेटिक कंपोजिशन बिल्कुल सेम होता है और सारे केसेस में सेम जेंडर के होते हैं, मतलब इधर दो बॉयज़ या फिर दो गर्ल्स। Identical twins कभी ऑपोजिट सेक्स के नहीं हो सकते। मोनोजाइगोटिक twins या identical twins की अकरेंस काफ़ी रेयर है एंड ये एक्स्ट्रा सेल डिवीजन इस दौरान क्यों होता है इस बारे में रिसर्च अभी भी जारी है। अब चलिए बात करते हैं नॉन identical या fraternal twins की। जब एक माँ हाइपर ओव्यूलेट करती है, मतलब एक ही ओव्यूलेटरी साइकिल में एक से ज़्यादा एग्स की प्रोडक्शन होती है उनकी बॉडी में, तो चांसेस रहते हैं fraternal twins होने के।
ये दो एग अगर दो स्पर्म के द्वारा फर्टिलाइज हो जाए तो इस सिनेरियो में दो जाइगोट का फॉर्मेशन होता है। इसके बाद ये दो जाइगोट यूट्रस में इम्प्लांट हो जाते हैं और after around nine months of pregnancy दो बेबीज़ का बर्थ होता है। Identical twins से fraternal twins की डिफरेंस ये है कि because of to zygotes यहाँ पे genetic composition of the babies बिल्कुल डिफरेंट होता है और इसीलिए वो look alike नहीं होते। Fraternal twins के बीच रिजेम्बलेंस होने के चांसेस उतने ही हैं जितने कि हम नॉर्मल सिबलिंग्स के बीच होते हैं। एक एग्जाम्पल के तहत आप इस पिक्चर को देखिए। राइट हैंड साइड में मैं हूँ जियान और वियान की मम्मा, और लेफ्ट हैंड साइड में उनकी मासी है जो कि मुझसे अराउंड फोर इयर्स छोटी है। हम दोनों ही सेम ऑफिस में जॉब किया करते थे और हमारे कलीग्स हमें यूजुअली कंफ्यूज किया करते थे और कहा करते थे कि हम twins जैसे दिखते हैं। और ये रही मेरी दूसरी सिस्टर जो कि मुझसे around nine and half years छोटी है और हमें लगता है हम दोनों में काफ़ी रिजेम्बलेंस है। आपको क्या लगता है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब ये पिक्चर्स देखिए मेरे fraternal twinboys की। मेरी और मेरी बहनों में जितनी रिजेम्बलेंस है शायद ही उतनी रिजेम्बलेंस इन twinbrothers में हो। तो मैं आपको यही समझाना चाह रही हूँ कि fraternal twins कभी-कभार नॉर्मल सिबलिंग्स से कम रिजेम्बलेंस भी रख सकते हैं। वैसे मैं आपको बता दूं, जब जियान और वियान छोटे थे तो उनमें काफ़ी similarity दिखती थी हमें, पर जैसे जैसे वो बड़े हो रहे हैं उनके डिफरेंसेस ज़्यादा प्रोमिनेंट हो रहे हैं। एक और इम्पॉर्टेंट डिफरेंस ये है कि in contrast to identical twins, fraternal twins can be a boy and a girl, both boys या बोथ गर्ल्स। एक और सवाल जो अक्सर मुझसे पूछा जाता है वो ये कि आपको twins कैसे हुए? क्या आपकी तरह हमें भी twins हो सकते हैं? अब identical twins का तो नहीं पता क्योंकि वो काफ़ी रेयर फिनोमेना है, बट हाँ, fraternal twins होने के कुछ रीजंस हैं। सबसे पहला रीज़न है एज। अगर एक women अपने थर्टीज़ या फोर्टीज़ में कंसीव करती हैं तो उनके fraternal twins होने के चांसेस हायर होते हैं, क्योंकि इस एज में ईस्ट्रोजन हार्मोन ज़्यादा होता है जिसकी वजह से ओवरीज का स्टिमुलेशन होता है और हाइपर ओवुलेशन की प्रोबेबिलिटीज़ बढ़ जाते हैं। इस दौरान एक से ज़्यादा एग्स रिलीज़ होते हैं पर ओवुलेटरी साइकिल, और अगर दोनों ही एग्स दो स्पर्म से फर्टिलाइज हो जाए तो fraternal twins का कंसेप्शन हो सकता है।
दूसरा फैक्टर है हेरिडिटरी फैक्टर, मतलब अगर आप खुद एक fraternal twin हैं या फिर आपके ऑलरेडी fraternal twin babies हैं, और एल्स अगर आपकी सिस्टर के fraternal twins हैं या फिर आपके मैटरनल आंट या मैटरनल कजिन्स के fraternal twins हैं, तो आपको भी चांसेस है कि fraternal twins हो सकते हैं। आपके फादर के साइड की हिस्ट्री यहाँ मायने नहीं रखती। तीसरा फैक्टर है रेस। fraternal twins होने के चांसेस ब्लैक अफ्रीकन्स में ज़्यादा होते हैं, जबकि एशियंस में प्रोबेबिलिटी काफ़ी कम होते हैं। नेक्स्ट रीज़न है फर्टिलिटी ट्रीटमेंट्स। आप लोगों ने देखा होगा आजकल twins की अकरेंस कुछ बढ़ गई है, साथ-साथ इनफर्टिलिटी भी बढ़ रहा है। तो जो भी इनफर्टाइल कपल्स होते हैं, जब डॉक्टर को अप्रोच करते हैं, कुछ ऐसे ट्रीटमेंट प्रोसीजर्स उनको दिए जाते हैं जिससे कि हाइपर ओव्यूलेशन होता है और इसकी वजह से fraternal twins होने के प्रोबेबिलिटीज़ बढ़ सकते हैं। एक और बहुत ही कॉमन क्वेश्चन जो बहुत बार मैंने फेस किया है वो ये कि क्या आपके बेबीज़ IVF के थ्रू हुए हैं। जनरली लोग ये समझते हैं कि अगर IVF ट्रीटमेंट करवाया हो तो twins या मल्टीपल्स होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, या फिर अगर आपके twins हैं तो आपने IVF ही करवाया होगा। यहाँ मैं आप लोगों को एक बात समझा दूँ कि IVF के लिए आपके डॉक्टर्स आपको तभी रेकमेंड करते हैं अगर आप नेचुरली कंसीव ना कर पा रहे हो, और नेचुरली ना कंसीव कर पाने के एट प्रेजेंट एरा सबसे बड़ा रीज़न है इंक्रीज्ड मैटरनल एज। मतलब हम औरतें भी आजकल काफ़ी करियर ओरिएंटेड हो गए हैं। सो लाइफ और करियर को बैलेंस करते करते फैमिली स्टार्ट करने में थोड़ी देर हो जाती है। इससे क्या होता है, फिजियोलॉजिकली जो एग्स की क्वालिटी होती है वो डिक्रीज़ हो जाते हैं और चांसेस रहते हैं कि कुछ क्रोमोसोमल एबनॉर्मलिटीज़ आ जाए और आप अच्छी तरह से या नेचुरली बेबी कंसीव ना कर पाए। ऐसे केसेस में हमारे मेडिकल प्रैक्टिस में क्या किया जाता है, चूँकि IVF एक काफ़ी कॉस्टली प्रोसीजर माना जाता है, तो डॉक्टर्स साथ में दो या तीन एम्ब्रायो ट्रांसफ़र कर देते हैं आपके यूट्रस में, इस चांस को ध्यान में रखकर कि अगर एक सर्वाइव नहीं किया तो दूसरा सर्वाइव कर जाएगा। पर अक्सर क्या होता है, साथ में दोनों या तीनों ही सर्वाइव कर जाते हैं और at last you end up in twins और ट्रिपलेट्स। तो एज सच IVF twins या ट्रिपलेट्स की वजह तो नहीं है, बट करंट मेडिकल प्रैक्टिस की वजह से ऐसा देखा जा रहा है कि IVF के बाद twins या ट्रिपलेट्स होते हैं। अब अगर मैं अपनी बात करूं तो फर्स्ट अल्ट्रासाउंड स्कैन में जब हमें पता चला था कि आई हैव कंसीव्ड twins, तो it was a big surprise. But as time passed and जैसे मैंने लिटरेचर को पढ़ा, समझा और रीजंस ऑफ twin pregnancy के बारे में रिसर्च किया, तो मुझे लगता है कि because I conceived after the age of 30 years और मेरी मैटरनल कज़न सिस्टर्स के भी twins हैं, तो शायद ये दो एज और हेरिडिटरी फैक्टर ही रीज़न है कि मैंने नेचुरली fraternal twins कंसीव किया। आई होप आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो। अगर आप ऐसे ही twin pregnancy related videos देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल भी प्रेस कर दें ताकि मेरे न्यू वीडियोस के अपडेट जल्दी ही आपको मिल जाए। See you soon, bye bye.